पुर्णिया पुलिस कफ्तान विशाल सर्मा के सामने दहीज उत्पिडन के आरोप को जील रहे एक पती ने गुहार लगाई है पत्नी द्वारा जूटे दहीज के मुकदमे लगा कर परिशान करने का है आरोप रोटा थाना निवासी नागेंद्र कुमार का या आरोप है कि उनकी पत्नी द्वारा उन पर दहीज उत्पिडन का जूटा मुकदमा दर्ज किया गया है नागेंद्र की शादी अक्टूबर 2017 में हुई थी शुरुवाती तीन माह इनका दामपत्ते जीवन खुशहाल था इसके बाद नागेंद्र के ससुर द्वारा पत्नी पर दवाव बनाकर जूटा उत्पिडन का आरोप लगाया गया समाज ने बैठ कर जब फैसला करना चाहा तो उन्होंने समाज और पंच को मानने से इनकार कर दिया अब नागेंद्र पूर्णिया स्पि के पास मदद के लिए आये हैं है अपने परिवार के सा सदैशियों के ऊपर केस लज़ रहा है सर जूटा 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 किस और में सर उसका यह है कि जालसाजी रंग osoडारी यह सब उसका सब पेशा और हमसे सर पैसा पैसा और जमी नेटने के लिए सर ऐसा बार-बार यह कर रहा है अच्छा से अच्छा से रही लड़की साधी जैसे भी वा सर हो गया ठीक है अच्छा हुआ लड़की रह रही थी उसको परहा रहते नर्सिंग करवा रहते वहां से उसको किसंगेंज से उठाके किसंगेंज से उठाके सर लाके तब केस किया गया थे तो आप क्या करना जाया है सर इस पी के पास यहां पर इस पी सर के पास आया है सर की पहले पहले भी केस किया था सर जेल गए थे फिर बेल हुआ सर तो कोई मेरे तरफ से उसके उपर जवाब दिये थे तो मेरे मेरे लिए से कोई जवाब में कोई कारवाई नहीं हुआ सर समा समाज जब उनको बोलता है कि आप ऐसा ऐसा क्यों जुटा कर रहे तो बोलता है हम समाज मौच को नहीं जानते हैं पर पंचाइटी को नहीं जानते हैं हम कोट से लड़ना जानते हैं, हम जिन्दगी कोट से लड़ते वे आये हैं, केस में ही इसको करेंगे, जैल में सराएंगे इसको करेंगे, जब मेरे हां रहती है, बहुत अच्छी रहती है, ठीक है, जब उसके पिताजी आते है, उसको लेकर जाते है, तो वो पच्छ बदल हो कि अधे कि अब कर दो है कि अधे कि अधे कि अधे कि अधे बीजब को बड़ है कि अधे ड़ेवाव बड़ी